नमस्कार, om sai ram. Sai samarth shakti चैनल में सभी साई भक्तों का स्वागत है। जाने sai baba की चार बातें, बदल जाएगी आपकी किस्मत। sai baba के भक्तों में हिंदू भी थे तो मुसलमान भी उनके उतने ही मुरीद थे। मौखिक रूप से उनकी कहानियाँ भक्तों को शिक्षा देती रहती है। उनकी कई बातें बराबर लोगों को जीवन में मार्गदर्शन करती रहती है। आइए जानते हैं उनकी चार महत्वपूर्ण बातें जिन्हें कोई भी अपने जीवन में अपना ले तो न सिर्फ उसका बल्कि उससे जुड़े अन्य लोगों की भी किस्मत बदल जाएगी। क्षमा बड़न को शोभत, छोटन को उत्पात। sai baba कभी किसी से दुश्मनी नहीं पालते थे। यहाँ तक कि शिरडी में जब उनका कुछ पंडितों ने विरोध किया तो उन्होंने उन्हें क्षमा कर दिया, कभी उनसे विवाद नहीं मोल लिया। किसी की गलती को क्षमा कर देना बड़प्पन की निशानी माना गया है। छोटी मोटी गलतियों को नज़रअंदाज कर देने से जीवन में जो समय हम वाद विवाद में उलझकर व्यर्थ में बर्बाद कर देते हैं वह बचेगा। यह समय हम अपने और दुनिया के विकास में लगा सकते हैं। कई बार तो लोग अपनी झूठी शान के चक्कर में छोटी मोटी बातों को लेकर सालों मुकदमेबाजी करते हैं। तीस चालीस साल बाद जब फैसला आता है तो पछताते हैं कि अपने जीवन के मूल्यवान समय को हमने ऐसे ही गंवा दिया। इससे तो अच्छा था कि हमने शुरू में ही उन गलतियों को नज़रअंदाज कर दिया होता तो धन और समय की बचत होती। सेवा अस्माक धर्म। sai baba के बारे में कहा जाता है कि वे सेवा करने में कभी पीछे नहीं रहते थे। उनसे जो बन पड़ता था वे सेवा करते थे और भक्तों को सेवा के लिए प्रेरित करते थे। उस समय तमाम आपदाओं के वक्त sai baba ने अपने भक्तों के साथ श्रमदान किया और लोगों की सेवा की। उनकी सेवा से ठीक हुए लोगों की बात कालांतर में भक्तों के बीच चमत्कार के रूप में प्रचलित हो गए। असल में वे सब उनकी सेवा का फल था। वे सदैव भक्तों को सेवा के लिए न सिर्फ उपदेश देते थे बल्कि सेवा करके उदाहरण भी देते थे। om sai ram.